Vaginal tightening surgery कब करानी चाहिए? Vaginal tightening surgery pregnancy के पहले करानी चाहिए, बाद में करानी चाहिए? Vaginal tightening surgery, मुझे pregnancy मेरे एक बेटा हो चुका है, बेटी हो चुकी है, और उसके बीच में क्या मैं vaginal tightening surgery करा सकती हूँ या फिर सेकेंड pregnancy मैं प्लान कर रही हूँ या फ्यूचर में कर सकती हूँ उसके बाद कराना चाहिए? ये क्वेश्चन कई सारी फीमेल्स को रहता है। तो दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर Arth Shah. अभी मैं इसका साइंटिफिक चीज बताता हूं कि vaginal tightening surgery कोई भी तरीके से आप करा सकते हो। आइडियली फीमेल जो है वो pregnancy के बाद कराने आती है, because बच्चा निकलता है, एरिया डायलेट होता है और फिर वो चीज होती है, हम लोग उसको मसल को tightening करते हैं, उसको vaginal tightening surgery बोलते हैं। अभी ये कई बार क्या होता है कि फीमेल जो होती है हमारे पास एक pregnancy के बाद दूसरी pregnancy के बीच में आती है, तो वो भी करा सकती है, उसको मालूम नहीं तीन चार पांच साल के बाद क्या होगा, तो सेकेंड टाइम भी पोस्ट pregnancy वो करा सकती है। पर हम बोलते हैं कि pregnancy के एक डेढ़ दो साल के बाद आप ये प्रोसीजर कराइए, जिससे आपका हार्मोनल जो चेंजेस होता है वो सेट हो जाए और आपको ये तकलीफ वापस ना हो। तो दोस्तों डरिए नहीं, घबराइए नहीं, हमारे फीमेल कोऑर्डिनेटर होते हैं वो आपको हेल्प करेंगे और ये तकलीफ में से बाहर निकालेंगे। हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंशियल रखते हैं, फीमेल कोऑर्डिनेटर ही इसमें करते हैं और हम जानते हैं कि कितने साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट से आप प्रोसीजर कराते हो। तो डरिए नहीं, आप हमारा कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Thank you so much friends.